नमस्कार दोस्तो देलर्नर पॉइंट में आप सभी का श्वागत है दोस्तो ये बुक है 11th क्लास जियोग्रोफी की बहुत अच्छी बुक है इस बुक को मैंने टेलिग्राम पर डाल दिया है रीट के कोर्डिंग क्या-क्या पन को पढ़ना है वो आपको मैं बता देता हूँ देखे दोस्तो ये इस पुस्त का पाठे करम है यहां पर तो देखे दोस्तो अपनी जो यूनिट है साथ प्रित्वी के घटक उसके लिए ये खंड ए है ये मैतोपूरन है दोस्तो और इसके लाइस में दो खंडों में बांटा हुआ है खंड ए और खंड बै जो खंड ए इ पृत्वी गरहे के रूप में यहां से दोस्तों वो परसन पूछ लेते हैं बाकि अपने पाठे करम में तो नहीं है पाठे करम में यह भी नहीं है पृत्वी गरहे के रूप में लेकिन आपको इसको थोड़ा सा समझ लेना चाहिए यहां से परसन पूछ लिया जाता है देख कि दोस्तो इसका भी पाठ का दो पेज है इसका भी दो पेज तो दो पेज आंखों में से निकालने से आपका टाइम को वेस्ट होगा नहीं बाकि ये पाठे करम में नहीं है नेक्स्ट एक प्रित्वी की आंत्रिक सरंचना ताप दाब घनतो ज्वालामों की भूकम्पियत तरंगों के आधार तो दोस्तो अपने ये वाली जो यूनिट है इकाई दो यानि ये वाली इसमें ये दि दोस्तो मैं बात करूँ तो प्रित्वी के अपने घटक यूनिट प्रित्वी की स्ते पर प्रिवर्तनकारी आंत्रिके उन भाईय शक्तियां उसमें दोस्तो ज्वालामों की भूकम्प ठीक है अन्य जितने वे प्रकार की दोस्तो घटनाए हैं हिमका पीगलना गार्ज बनना घटी बनना वो सारी चीज़े आ जाती है दोस्तो तो उसमें अलग से पाठ भी दे रखा है वो भी आप पढ़ सकते हों फिदे के दोस्तो महादवीप एव महासागनों की उत्पत्ति ये अपने काम का नहीं है दोस्तो सेल अपने काम का है ये भी काम का है नेक्ष देखिए दोस्तो इकाई तीन में परमुख स्लाकर्ति शवरूप जैस अपरदन निक्ष पढ़ ये चीजे काम किये दोस्तो नेक्ष अपरदन के कारक तो ये भी दोस्तो अपने काम का है अपरदन के कारक क्या क्या है तो पढ़ना है दोस्तो ये नेक्ष देखिए वायू मंडल अपने लगता है दोस्तो काम का है सुरियता पे उसमा का बजट न नहीं पढ़ना नेक्स देखे वायू दापकी पेटिये में पाउने तो यह दोस्तों पढ़ना आपको जुरूरी है क्योंकि दोस्तों पाउने हैं यह अपने स्लेबस में वैसे तो नहीं दर्शा रखी लेकिन इनका दोस्तों जान होना आउश्क है आगे आपको पता चल बात इसको दोस्तों पढ़ना आपको आवश्क है वैसे दोस्तों इसको पठ äकर्म में नहीं दे रखाया अलग सिस लेकिन यह दोस्तों जानना थोड़ा जरूरी है इसके दो ही पेज़ें जादा पेज नहीं है सगनने वर्षा यह अपने नहीं है दोस्तों जलवायू का वरगी करण नहीं है दोस्तों अपने से ले बस में नेक्श देखिए जल यह चकर जल राशियों का वित्रन ये दोस्तों आप पढ़ लेना इसके अंदर दोस्तों वो मिलेगा आपको जो धाराए हैं जल धाराए हैं वो मिलेगी तो ये इसलिए पढ़ना आउशक है क्योंकि अपने जल मंडल टोपिक लगता है फिर है दोस्तों माशागर जल की गतियां तो ये भी दोस्तों आपको पढ़ना आउशक है ये दोनों इसी से रिलेटेड है दोस्तों ये दोनों दो दो पेज है पढ़ लेना ठीक है नेक्स देखिए माशागर उचावच तापा ने पर दोस्तों प्रसंद पूछ लिया जाता है क्योंकि जो अपने स्थल मंडल है स्थल मंडल में जितने भी महादीफ है तो दोस्तों उसके अंदर पूछ सकते हैं वह वोट्सपोर्ट वाले चेतर कौन कौन से तो जे विद्धा से समंदित भी एलेशन आप देख लेना नेक ज्यादा नहीं है आप दोस्तों पांच या चार दिन में इस मेंटर को पड़िके खतम कर सकते हो और आपकी पांच दिन के अंदर पृत्वी के घटक वाली यूनिट है वो अच्छे से त्यार हो जाएगी इन्हें आपके पांच नंबर पक्के हो जाएगे फिर देखे दोस पढ़ना है फिर भारत की विविताओं में एकता और भारत की विविता में सांस करते के एकता ये दोस्तों दोनों आपके नहीं लगते दोनों ही पांच नहीं पढ़ने है दूसरा तिसरा चोत्व आपको पढ़ना है दोस्तों बारत सरंचना उच्छा वच्छे उस्तला करत ठीक है इसमें बारत के बोतीक परदेश बताए गया तो वह पढ़ना जरूरी है फिर है भारत का जलवायू जल का प्रवहात अंतर यानि नदिया दोस्तों तो यह पढ़ना जरूरी है अपन को अलग से टोपिक नहीं दे रखा है नदिया लेकिन दोस्तो फिर भी आपको एक बार आंखों में से निकालना जरूरी है जो पेज है इसके दो तिन पेज फिर भारत की जलवाई उपने टोपिक है दोस्तो फिर भारत का मानसून तो भारत का मानसून वैसे तो नहीं दे रखा है दोस्तो अलग से टोपिक पर मानसून का नोलेज होना आवश्यक है ठीक है क्योंकि दोस्तो क्रिशी को ये परभावित करता है और भारत क्रिशी परधान देश है और क्रिशी अपने टोपिक लगता है तो मानसून इसलिए तो मरिदा की इदी बात करूँ दोस्तों तो भारत वाली जो यूनिट है उसमें मरिदा टोपिक है वो नहीं है लेकिन जो संसादने विकास है यूनिट अपने उसमें मरिदा दे रखा है तो यह पढ़नावशक है फिर भारत की प्राकर्तिक आपदाएं यह उपर बंदन इसक पिक आप छोड़ना चाहिए तो छोड़ सकते हैं अलग से नहीं दे रखा है नेक्स है प्राकर्तिक आपदाएं वेब प्रबंदन यह भी नहीं दे रखा है फिर राजस्तान तो राजस्तान वाली यूनिट की दिबात करें दोस्तों तो राजस्तान का प्रिच्चे भोतिक शोरूप अभात तंतर ये दोस्तों है अपने पढ़ना है क्योंकि दोस्तों बोतिक प्रदेश दे रखा है जल सरक्षन जल संग्रहन दे रखा है तो ये पढ़नी है फिर राश्तान की जलवायू वनश्पति वेम्रिदा तो दोस्तों जलवायू अपने नहीं है जलवायू न नहीं है वनश्पति की दिवात करूं दोस्तों तो खनीज टोपिक अपने दे रखा है वनश्पति है वो वैसे तो नहीं दे रखा लेकिन क्रिशी के लिए आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं तो यहां तक दोस्तों आपके लगब लगब टोपिक कवर कर रही है यह किताब भी आपके जो क्रिशी वगएर है उन तोपिकों को कवर करेगी तो वो वाली बाद में मैं जब शुरू करेंगे पर पढ़ेंगे उस टाइम आपको बदा दूंगा उसके बारे में तब आप उसको पढ़ना अभी आपको दोस्तों करना क्या है देख लीजिए आपक इसके बारे में अभी मैं आपको मोटा मोटी बता दूंगा क्या-क्या महतोपुर्ण है तो चलिए वो बता भी देता हूं फिर यह पढ़ लेना अच्छे से कल इसका होगा टेस्ट फिर यह चोथा पार्ट इस तरह से दोस्तों पहले अपन भारत का भुगोल वाला कंप्ली तो आपको यह वाला चेप्टर है भारत की इस्तिति विस्तारवय अवस्तिति इसके बारे में मैं सिर्फ महतोपुल महतोपुल फैक्ट बताऊंगा पूरा पार्ट यह नहीं पढ़ाऊंगा फिर दोस्तों कल इसका रहेगा टेस्ट तो इसको आप अच्छे से पढ़ना क्य क्या है पर दोस्तों इसका लेंगा टेस्ट आपका इस पार्ट का प्र दोस्तों इसके लवाब आपको दिका देता हूं जो पार्ट है आपका चोथा वह आपके काम का है ये तीसरा भी काम का नहीं है दूसरा तीसरा दोनों काम के नहीं है ये ये काम का है दोस्तों ये लेसन आपको पढ़ना है ये वाला ये भारत का भोतिक परदेश है वो देरख है बहुत अच्छे से तो ये वाला आप पढ़ लेना अच्छे से next day इसका test रहेगा आपका उस part के दोस्तो आज मैं fact fact बताने की कोशिश करूँगा आगे मैं दोस्तो ये part है ये पढ़ाऊँगा नहीं मैं सिर्फ लेऊँगा test आपका क्योंकि पढ़ना खुद आप आप खुद पढ़ोगे तो ज़्यादा समझोगे इनको तो इन चैप्टरों को आपको पढ़ना खुद को है मैं लेऊँगा सिर्फ test आपको बताऊँगा कि ये आपको पढ़ना है उत्रा बताऊँगा आज मैं सिर्फ आपको पहला जो पार्ट है उसके fact fact पढ़ा दूँगा तो अभी दोस्तों ये वीडियो देखिए उसके बाद उसके fact वाले वीडियो आ जाएगा